अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही इजी और बहुत ही tasty recipe bhindi aloo ki sabji की, जो कि देखने में ही कितनी ज़्यादा डिलीशियस लग रही है और बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाती है। तो चले रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी कोई भी न्यू वीडियो आप लोग से मिस ना हो। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले लिया है और ऑयल को भी गर्म कर लिया है। और तो सबसे पहले इसमें मैंने 1 टीस्पून ज़ीरा ले लिया है और one tea sorry half pinch मैंने Hing ले लिया है। Hing का टेस्ट भिंडी में बहुत ही अच्छा आता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बस इसको हल्का सा क्रैक कर लेंगे, लाइट गोल्डन ब्राउन कर लेंगे ज़ीरे को। तो देखिए ज़ीरा हमारा लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। और इधर मैंने यहाँ पर 6-7 मैंने लहसुन की जो है कलियाँ ले ली हैं, Garlic cloves ले लिए हैं, उसको मैंने बारीक कट कर लिया है और इसको भी बिल्कुल लाइट गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। फ्लेम को medium ही रखिएगा, हाई फ्लेम बिल्कुल भी मत करिएगा वरना जल जाएगा लहसुन। तो लो फ्लेम पर ही इसको बिल्कुल ही लाइट गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर लहसुन हमारा हो रहा है और लहसुन हमारा लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है, काफ़ी अच्छा इसका कलर आ चुका है। तो यहाँ पर मैंने एक medium साइज़ की प्याज ले ली है, इसको मैंने इस तरीके से पीसेस में कट करा है। आप चाहें तो बारीक भी कट कर सकती हैं, वो आप पर डिपेंड करता है आपको जैसी पसंद हो। तो यहाँ पर बस मैंने इसको इस पीसेस में कट करा है और पीसेस में मैंने इसलिए कट करा है, ऑयल में जाते ही सारे पीसेस देखिए अलग-अलग हो गए हैं। तो बस इसको मैं, मुझे ब्राउन बिल्कुल भी मत कर, नहीं करना है, ना मुझे इनको गोल्डन करना है। तो बस हल्का सा इसको सौटे कर लेंगे 1 से 1.5 मिनट तक, ताकि इसका अच्छा सा एक टेस्ट आ जाए सब्ज़ी में। तो यहाँ पर देखिए ये अच्छे से हो चुकी, जितने मुझे इसका कलर चाहिए था बस उतनी हो गई है, उतना ही करना है, इससे ज़्यादा प्याज को बिल्कुल भी नहीं करना है। और इधर मैंने 2 medium साइज़ के आलू ले लिए हैं, इसको मैंने वॉश करके इस तरीके से कट कर लिया है। मैंने इनको छोटे ही पीसेस में कट करा है ताकि ये जल्दी से पक जाएं और गल जाएं। छोटे पीसेस में आलू कट करने से आलू जल्दी से पक जाते हैं, रेडी हो जाते हैं, उनको गलने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो 1 से 1.5 मिनट तक आलू को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि आलू हमारे सब्ज़ी के साथ अच्छे से गल जाएं। तो यहाँ पर थोड़े से फ्राई हो चुके हैं आलू और बस इतना ही करना है इनको। और यहाँ पर मैंने half tea spoon salt ले लिया है। Salt मैं इसमें आलूओं में डाल दूँगी ताकि Salt जो है सारा एब्जॉर्ब कर लें आलू जो भी हैं, और आलू जो है जल्दी गल भी जाते हैं Salt डालने से। तो बस थोड़े से मैंने यहाँ पे Salt ऐड कर दिया है और 4 से 5 मिनट के लिए मैं इसको ढककर पका लूँगी। और ये आलू हमारे ढककर पक रहे हैं। यहाँ पर देखते हैं कि आलू हमारे कितने पक चुके हैं और थोड़े से साथ में ये फ्राई भी होते रहेंगे। तो आलू हमारे लगभग 80% पक चुके हैं और ये थोड़े थोड़े से गल भी गए हैं। तो बस इतना ही करना है, बाकी सब्ज़ी के साथ में इसको पका लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं करना है अब आलूओं को। और प्याज भी इसके साथ में फ्राई हो चुके हैं। तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम भिंडी ले ली है, इसको मैंने वॉश करके इस तरीके से पीसेस में कट कर लिया है, बड़े-बड़े पीसेस में। आप चाहें तो छोटे पीसेस भी कर सकती हैं इसके।
इसको मैंने वॉश करके, कट करके और थोड़ी देर के लिए पंखे में सेमी ड्राई कर लिया है ताकि ये थोड़ा सा इसको ड्राई कर लीजिएगा ताकि इसमें थोड़ा सा चिपचिपापन जो है कम हो जाता है ड्राई करने से। अगर आप डायरेक्ट बनाना चाहती हैं तो डायरेक्ट भी बना सकती हैं, इससे कोई इश्यू नहीं है। तो यहाँ पर मैंने दो Green chilli ले ली है, इसको भी मैंने बारीक कट कर लिया है। अगर आपको स्पाइसी पसंद हो तो आप Green chilli इसमें डाल सकती हैं, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकती हैं। मुझे थोड़ी सी स्पाइसी चाहिए थी तो मैंने इसलिए इसको डाल लिया है। यहाँ पर मैंने कुछ पाउडर मसाले ले लिए हैं। half tsp मैंने Garam Masala, सॉरी Chat Masala powder लिया है। half tsp मैंने Kashmiri color लिया है। 1 tsp मैंने धनिया पाउडर लिया है। half tsp मैंने Red chilli powder लिया है। half tsp मैंने हल्दी पाउडर लिया है और half tsp मैंने Salt लिया है। तो ये सारे मैंने पाउडर मसाले लिए हैं। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको अच्छे से भून लेंगे ताकि मसाले हमारे जले नहीं। और यहाँ पर आप नमक मिर्च अपने अकॉर्डिंग ले सकती हैं जितना आपको स्पाइसी पसंद हो। Salt मैं पहले भी ऐड कर चुकी हूँ तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि Salt ज़्यादा नहीं अब यूज़ करना है, बस थोड़ा ही यूज़ करना है। तो यहाँ पर मैंने पानी डाल के इसको मसालों को सब्ज़ी के साथ में भून लेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिएगा।
तो यहाँ पर देखिए मैंने मसालों को भून लिया है, काफ़ी अच्छे से इसका मसाला भुन चुका है। बस इतना ही भूनना है, इससे ज़्यादा नहीं भूनना है, मसाला बिल्कुल हमारा परफेक्ट भुन चुका है। तो बस अब इसको क्या करना है, थोड़ा सा भिंडी को और जो आलू रह गए हैं उनको थोड़ा सा गला लेंगे। इसमें मैं थोड़ा सा।
half tsp मैं Garam Masala ऐड कर रही हूँ, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा इसमें आता है। तो half tsp मैंने इसमें Garam Masala ऐड कर दिया है और इसको मिक्स कर देंगे सब्ज़ी के साथ में। इसको एंड में ही डालेंगे ताकि इसकी खुशबू इसमें काफ़ी अच्छी आए और टेस्ट भी इसका काफ़ी अच्छा लगे। तो यहाँ पर मैंने इसको मिक्स कर दिया है सब्ज़ी के साथ में और इधर मैं थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर रही हूँ ताकि जो भी भिंडी रह गई है थोड़ी सी हमारी और आलू जो रह गए हैं वो भी गल जाएँ, क्योंकि भिंडी भी बहुत जल्दी पक जाती है और आलू बहुत बहुत ही जल्दी गल जाते हैं। तो बस तीन से चार मिनट के लिए मैं इस तरीके से medium फ्लेम पे इसको ढक के पका लूँगी। तो यहाँ तीन से चार मिनट हो चुके हैं और अब इसको मैं ओपन कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया है और देखिए इसमें ऑयल भी कितना ज़्यादा सेपरेट हो गया है और बिल्कुल परफेक्ट हमारी भिंडी आलू बनकर रेडी हो गए हैं। देखिए कितने अच्छा से इसका कलर भी आया है, टेक्सचर कितना अच्छा इसका आया है और यहाँ पर बिल्कुल ही ईज़िली भिंडी भी कट हो गई है। देखिए कितनी आसानी से भिंडी कट हो रही है। तो बस हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। इतना ही पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है वरना आलू भी फूट जाएंगे और भिंडी भी फूट जाएगी। तो बस हमारे सालन बनकर रेडी हो गया है सब्ज़ी और अब इसको मैं डिश आउट कर लेती हूँ।
तो यहाँ पर देखिए झटपट से हमारी आलू भिंडी का सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। मैंने आप लोग से कहा था ना, ये बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाती है और टेस्टी भी बहुत ज़्यादा लगती है। जब भी आपका कुछ भी मन हो बनाने का तो आप पहले इसको ट्राई करें और आप लोग बताएं कि इसको किस तरीके से बनाया है और कैसी लगी है आप लोग को ये रेसिपी। तो बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाती है। आप इसको पूड़ी के साथ या पराठे के साथ भी ट्राई कर सकते हैं, काफ़ी टेस्टी लगती है। तो रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। और मेरी वीडियो अगर आप लोग को अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपने फैमिली के साथ या फ्रेंड के साथ इसको शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलती हूँ, फिर मिलती हूँ एक और नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।